नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग वर्ष 2020 के महत्वपूर्ण current affairs को देखेंगे, जिसमें हम लोग top 50 question को देखेंगे। ये आपके आने वाले एग्जाम GIC और GDC यानी कि government inter college और गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज प्रवक्ता, जो कि फर्स्ट पेपर में पूछा जाता है current affairs के प्रश्न, UPPCS, RO ARO परीक्षा और अन्य STATE PSC EXAM के लिए जो है ये महत्वपूर्ण है। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाए। और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहां से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के current affairs के महत्वपूर्ण प्रश्न। और दोस्तों जो है अनअकैडमी पर Lower pcs EXAM 2021 के लिए एक कोर्स लॉन्च हो रहा है 26 जनवरी से, और ये पूरे 5 मंथ्स का कोर्स होगा, 30 जून को ख़त्म हो जाएगा, जिसमें आपको यूपीपीएससी के टॉप एजुकेटर्स द्वारा पूरे सिलेबस को यानी कि प्री और मेंस आपको कवर कराया जाएगा। इसमें नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे और इसमें जो है आपका वीकली आपका टेस्ट होगा। तो जो लोग इस बैच से जुड़ना चाहते हैं आप आसानी से जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। और यदि आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आप हमारा रेफरल कोड यूज जरूर कीजिएगा, Examlearner, जिससे आपको 10% का डिस्काउंट वहाँ पर मिल जाएगा। तो आपसे जो है सब्सक्रिप्शन लेते समय रेफरल कोड नीचे जो है मांगा जाता है। यदि आप डालते हैं हमारा रेफरल कोड Examlearner तो आपको जो है तत्काल वहाँ पे 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये रेफरल कोड यूज जरूर कीजिएगा। और अनअकैडमी पर वीडियो को अनलॉक करने के लिए भी आप हमारा रेफरल कोड यूज करके यानी कि Examlearner यूज करके आप वीडियो को आसानी से देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अनअकैडमी का लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना होगा, उसके बाद अपने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी के थ्रू लॉगिन करके आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। तो पहला प्रश्न है, किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश ने रेड लाइट ऑन गाड़ी ऑफ अभियान की शुरुआत की है? तो यहाँ देख सकते हैं चार ऑप्शन दिया गया है, चंडीगढ़ है कि नई दिल्ली कि मध्य प्रदेश या केरल। तो आपको बताना है कौन सा आंसर सही होगा। यहाँ यहाँ आपका बी विकल्प सही हो जाएगा, नई दिल्ली द्वारा जो है रेड लाइट ऑन गाड़ी ऑफ अभियान की शुरुआत की गई है। दूसरा प्रश्न देखते हैं कि अक्टूबर 2020 में किस राज्य सरकार ने सरकारी नौकरियों में 33% महिला आरक्षण को मंजूरी दी है? तो यहाँ ये विकल्प सही हो जाएगा, पंजाब राज्य सरकार के द्वारा नौकरियों में यानी कि सरकारी नौकरियों में जो है 33% महिलाओं को आरक्षण देने की मंजूरी दे दी गई है। तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा पंजाब। तीसरा प्रश्न है, दिसंबर 2020 में किस भारतीय खिलाड़ी ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की है? तो कल के वीडियो में भी ये जो है बताया गया है, रिपीटेड क्वेश्चन हो गया है यहाँ। तो बी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ, पार्थिव पटेल द्वारा दिसंबर 2020 में क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा इन्होंने कर दी है। बी विकल्प याद रखिएगा, पार्थिव पटेल। चौथा प्रश्न है, अक्टूबर में किस राज्य ने स्वास्थ्य सुरक्षा अभियान चलाने की घोषणा की है?
तो यहाँ छत्तीसगढ़ सही हो जाएगा, सी विकल्प। छत्तीसगढ़ राज्य सरकार द्वारा स्वास्थ्य सुरक्षा अभियान चलाने की घोषणा की गई है। और पांचवा प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक के ने ग्राहक जागरूकता अभियान के लिए किस अभिनेता को चुना है? तो यहाँ बी विकल्प सही हो जाएगा, अमिताभ बच्चन को। आरबीआई द्वारा ग्राहक जागरूकता अभियान के लिए अमिताभ बच्चन को जो है चुना गया है। और छठवां प्रश्न है, किस राज्य में स्मार्ट ब्लैक बोर्ड अभियान की शुरुआत की गई है? तो चार ऑप्शन है, तमिलनाडु है, मिजोरम, तेलंगाना या फिर पंजाब। तो यहाँ ए विकल्प सही हो जाएगा, तमिलनाडु राज्य द्वारा स्मार्ट ब्लैक बोर्ड अभियान की शुरुआत की गई है। सातवां प्रश्न है आपका, रामविलास पासवान का हाल ही में निधन हो गया, वे कितनी बार लोकसभा के सांस लोकसभा के संसद के तौर पर निर्वाचित हुए थे? तो वह नौ बार जो है लोकसभा के संसद निर्वाचित हुए थे। सी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। और अगला जो प्रश्न है, किस राज्य ने गायों के संरक्षण हेतु गौ कैबिनेट गठित करने की घोषणा की है? तो यह मध्य प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा गायों के संरक्षण के लिए गौ कैबिनेट गठित करने की घोषणा की गई है। नौवां प्रश्न है, प्रोजेक्ट एयर केयर की शुरुआत किस राज्य में किया गया है? चार ऑप्शन है यहाँ, कौन सा विकल्प सही है ये बताना है। तो यहाँ ए विकल्प सही हो जाएगा, हरियाणा। हरियाणा राज्य द्वारा प्रोजेक्ट एयर केयर की शुरुआत की गई है। और दसवां प्रश्न है, प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना लागू करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो यह बन गया है उत्तर प्रदेश। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पूछा जा सकता है कि प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो यह आपका उत्तर प्रदेश बन गया है। और ग्यारहवां प्रश्न है, आर्द्र भूमि दिवस ये 2 फरवरी 2020 को मनाया जाता है। 2020 का थीम पूछा गया है आपसे। तो यहाँ बी विकल्प से हो जाएगा, वेटलैंड एंड बायोडाइवर्सिटी इस बार इस बार का थीम है आर्द्र भूमि दिवस का। याद रखिएगा, वेटलैंड डे प्रत्येक वर्ष 2 फरवरी को मनाया जाता है और इस बार का थीम है वेटलैंड एंड बायोडाइवर्सिटी, यानी कि आर्द्र भूमि और जो है जैव विविधता। अगला जो प्रश्न आपका, आर्थिक सर्वेक्षण 2020 के अनुसार 2024 से 25 तक 5 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने के लिए भारत को कितने डॉलर खर्च करने होंगे? ये प्रश्न जो है आपका बीईओ के एग्जाम में पूछा गया था। तो यहाँ आपका सी विकल्प सही हो जाएगा, एक दशमलव चार ट्रिलियन डॉलर भारत को खर्च करने होंगे पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने के लिए। और तेरहवां प्रश्न है, नागरिकता संशोधन कानून के विरोध में प्रस्ताव पारित करने वाला पहला राज्य कौन बन गया है?
तो यह बना है केरल। सी ऑप्शन से हो जाएगा। याद रखिएगा, नागरिकता संशोधन कानून के विरोध में पहला राज्य जो प्रस्ताव पारित करने वाला पहला राज्य बना है वह केरल बना है। और चौदहवां प्रश्न है, किस देश ने दुनिया का सबसे छोटा सोने का सिक्का बनाया है? तो यह स्विट्जरलैंड ने बनाया है। स्विट्जरलैंड द्वारा दुनिया का सबसे छोटा सोने का सिक्का बनाया गया है। पंद्रहवां प्रश्न है, पुस्तक the India way strategies for a unsold world को किसने लिखा है? तो यह एस जयशंकर के द्वारा लिखा गया है, जो कि वर्तमान में ये विदेश मंत्री हैं। तो याद रखिएगा, एस जयशंकर द्वारा पुस्तक लिखा गया the India way strategies for a unsold world. अगला जो प्रश्न है, भारतीय सेना के लिए विशेष श्रेणी का डीजल किसने तैयार किया है? तो यह आईओसीएल के द्वारा तैयार किया गया है, यानी कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के द्वारा भारतीय सेना के लिए एक विशेष श्रेणी का डीजल तैयार किया गया है। और सत्रहवां प्रश्न है, कौन सा राज्य वर्ष 2020 को सुशासन संकल्प वर्ष के रूप में मनाने का निर्णय लिया है? तो यह हरियाणा राज्य सरकार के द्वारा निर्णय लिया गया है कि वर्ष 2020 को सुशासन संकल्प वर्ष के रूप में मनाया जाएगा। और अगला प्रश्न है आपका, ऑपरेशन इंसानियत संबंधित है किससे? तो यह संबंधित है रोहिंग्या शरणार्थियों की मदद से। बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुस्तक द टीच विस्परर के लेखक कौन हैं? तो वह है जसप्रीत बिंद्रा। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और बीसवां प्रश्न है, हाल ही में इकतीसवां इंदिरा गांधी राष्ट्रीय एकता पुरस्कार किसे प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? तो यह चंडी प्रसाद भट्ट को इकतीसवां इंदिरा गांधी राष्ट्रीय एकता पुरस्कार दिए जाने की घोषणा की गई है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपका, हाल ही में भारत ने किस राज्य में विश्व स्तरीय राष्ट्रीय समुद्री धरोहर कॉम्प्लेक्स की स्थापना हेतु पुर्तगाल से समझौता किया है? तो यहाँ आपका बी विकल्प से हो जाएगा गुजरात। गुजरात राज्य में जो है राष्ट्रीय समुद्री धरोहर कॉम्प्लेक्स की स्थापना हेतु भारत ने पुर्तगाल से समझौता किया है। तो बी ऑप्शन याद रखिएगा यहाँ। अगला प्रश्न है 25, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के नए प्रमुख या प्रबंध निदेशक किसे बनाया गया है? तो यह बनाया गया है क्रिस्टलिना जॉर्जिएवा को। ए ऑप्शन सही है यहाँ। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2022 में राष्ट्रमंडल खेल की निशानेबाजी और तीरंदाजी प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो यह भारत में किया जाएगा। महत्वपूर्ण प्रश्न है, पूछा जा सकता है कि 2022 में राष्ट्रमंडल खेल की निशानेबाजी और तीरंदाजी प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो भारत में किया जाएगा। अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में 2 अक्टूबर 2019 को महात्मा गांधी की कौन सी जयंती मनाई गई है?
तो यह मनाई गई है 150वीं जयंती। याद रखिएगा 2 अक्टूबर 2019 को महात्मा गांधी की 150वीं जयंती मनाई गई थी। अगला प्रश्न है अब आपका, किस व्यक्ति ने हाल ही में वर्ल्ड एथलेटिक्स में सबसे ज़्यादा स्वर्ण जीतने के मामले में उसैन बोल्ट को पीछे छोड़ दिया है? तो यह है एलिसन फेलिक्स। बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। एलिसन फेलिक्स ने वर्ल्ड एथलेटिक्स में सबसे ज़्यादा स्वर्ण जीतने का रिकॉर्ड इन्होंने कायम किया। इन्होंने उसैन बोल्ट को जो है पीछे छोड़ दिया है। अगला प्रश्न है, विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल प्राप्त करने वाले भारत के पहले पुरुष मुक्केबाज कौन बने हैं? तो यह बने हैं अमित पंघाल। ए ऑप्शन सही है यहाँ। तीसवां प्रश्न है, रक्षा प्रदर्शनी डिफेंस एक्सपो 2020 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो यह लखनऊ में इसका आयोजन किया गया है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और अगला जो प्रश्न है आपका, shuttling the sorry shuttling to the top the story of PV Sindhu पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो यह लिखा गया है वी कृष्ण स्वामी के द्वारा। ए ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा कि shuttling to the top the story of PV Sindhu नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो यह वी कृष्ण स्वामी के द्वारा लिखा गया है। बत्तीसवां प्रश्न है कि 23 सितंबर 2020 को हिंद महासागर में पैसेज नौसैनिक युद्धाभ्यास भारत ने किस देश के साथ संपन्न किया है? तो यह ऑस्ट्रेलिया के साथ संपन्न किया है भारत ने। नाम याद रखिएगा, पैसेज नौसैनिक युद्धाभ्यास। यह कब आयोजित किया गया? तो 23 सितंबर 2020 को, और यह हिंद महासागर में आयोजित किया गया था। अगला प्रश्न है, जनवरी 2020 में नसीम अल बहर नौसेना अभ्यास भारत ने किस देश के साथ संपन्न किया है? तो भारत ने ओमान के साथ नसीम अल बहर, जो कि नौसेना का अभ्यास है, संपन्न किया है। देश याद रखिएगा, भारत और ओमान के बीच यह संपन्न हुआ है। अगला प्रश्न है, मुद्रास्फीति का सामना करने के लिए किस देश ने अपने देश की मुद्रा का नाम बदलकर टोमन करने का निर्णय लिया है? महत्वपूर्ण प्रश्न ये पूछा जा सकता, पूछा जा सकता है। तो यहाँ ये विकल्प से हो जाएगा। अभी हाल ही में जो है ईरान ने अपने देश की मुद्रा का नाम बदल करके जो है टोमन करने का फैसला किया है। इसके पहले जो है ईरान की मुद्रा का नाम जो था वह था रियाल। अब रियाल का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो टोमन। अगला प्रश्न अब आपका कि देश के पहले केंद्रीय पुलिस विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ पर की जा रही है?
तो यहाँ जो है आपका सी विकल्प से हो जाएगा ग्रेटर नोएडा। देश के पहले केंद्रीय पुलिस विश्वविद्यालय की स्थापना जो की जा रही है यह ग्रेटर नोएडा उत्तर प्रदेश में किया जा रहा है। सी ऑप्शन सही है हम। और अगला प्रश्न है, भारत एवं किस देश के बीच द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास बोल्ड कुरुक्षेत्र संपन्न हुआ है? तो यह भारत और सिंगापुर के मध्य जो कि द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास था संपन्न हुआ है। बी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका, फीफा महिला विश्व कप 2019 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तीन कथन दिया गया। पहला जो है इसका आयोजन फ्रांस में किया गया, दूसरा इसमें विजेता देश यूएसए रहा और तीसरा है यूएसए ने फाइनल में नीदरलैंड को हराया है। तो आपको बताना है कौन यहाँ कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो फीफा महिला विश्व कप 2019 के संदर्भ में पहला जो दिया गया है कि इसका आयोजन फ्रांस में किया गया है, बिल्कुल सही है। और दूसरा इसमें विजेता देश जो रहा यूएसए यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका रहा, ये भी सही है आपका। और तीसरा है यूएसए ने फाइनल में नीदरलैंड को हराया, तो ये भी जो है आपका सही है। तो यहाँ डी विकल्प सही हो जाएगा। सभी कथन क्या है वह सही है। और अगला जो प्रश्न है वो आपका, किस ई कॉमर्स कंपनी ने भारत में दुनिया का सबसे बड़ा ऑफिस खोला है? तो यह है अमेजान कंपनी ने। अमेजन कंपनी ने भारत में दुनिया का सबसे बड़ा ऑफिस खोला है और अमेजन के फाउंडर जो हैं वह हैं जेफ बेजोस। जेफ बेजोस यह जो है अमेजन के फाउंडर हैं। अगला जो प्रश्न है वो आपका, किस देश के उड़ान वाहक कंटास ने दुनिया की पहली शून्य अपशिष्ट वाणिज्यिक उड़ान संचालित की है? तो यह ऑस्ट्रेलिया, ये विकल्प यहाँ सही हो जाएगा आपका। और अगला जो प्रश्न है आपका, भारत के पहले निजी अंतरिक्ष संग्रहालय का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? तो यह तेलंगाना में किया जा रहा है। बी विकल्प सही हो जाएगा। याद रखिएगा, भारत का पहला निजी अंतरिक्ष संग्रहालय का निर्माण जो किया जा रहा है यह तेलंगाना राज्य में किया जा रहा है। और अगला प्रश्न है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि ISRO, Indian Space Research Organisation ने किस वर्ष तक अंतरिक्ष में खुद का स्पेस स्टेशन बनाने का निर्णय किया है? तो यह वर्ष 2030 तक, सी विकल्प से हो जाएगा। और याद रखिएगा, इसरो की स्थापना जो हुई थी वह 15 अगस्त 1969 को इसरो का स्थापना हुआ था। इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में और वर्तमान में इसरो के जो चीफ हैं वह हैं के सिवन। अगला जो क्वेश्चन है वो आपका, अंतरिक्ष में स्पेस वॉक करने वाले पहले व्यक्ति का नाम बताएं जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। तो यहाँ जो है आपका, यहाँ इलेक्शन नहीं होगा, एलेक्सी, इनका पूरा नाम है एलेक्सी लियोनोव, जिनका भी हाल ही में निधन हुआ है। ये अंतरिक्ष में स्पेस वॉक करने वाले पहले व्यक्ति थे। तो बी ऑप्शन यहाँ से हो जाएगा, एलेक्सी लियोनोव। और अगला प्रश्न है, विश्व के सबसे बड़े अंडर वन रूफ हवाई अड्डे टर्मिनल का निर्माण किस देश में किया गया है? तो यह तुर्की में किया गया है। सी विकल्प सही हो जाएगा।
और अगला प्रश्न आपका, किस देश की अदालत ने हिंदी को तृतीय आधिकारिक भाषा के रूप में शामिल किया गया है? महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। तो यहाँ बी विकल्प से हो जाएगा, संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई के द्वारा अभी हाल ही में जो है वहाँ की अदालत ने हिंदी को तृतीय आधिकारिक भाषा के रूप में शामिल किया है। और अगला प्रश्न है, किस राज्य के मिष्ठान रसगुल्ला को जीआई प्रमाणन दिया गया है? तो यह उड़ीसा को दिया गया है, यहाँ डी विकल्प से हो जाएगा। और अगला प्रश्न है, किस राज्य द्वारा धुआं रहित रसोई के लिए प्रोजेक्ट चूल्हा लॉन्च किया गया है? तो यह महाराष्ट्र महाराष्ट्र राज्य सरकार में जो है धुआं रहित रसोई के लिए प्रोजेक्ट चूल्हा लॉन्च किया गया है। सी ऑप्शन याद रखिएगा, सही हो जाएगा यहाँ। और अगला क्वेश्चन है, ऑपरेशन बंदर का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो यह आपका बालाकोट एयर स्ट्राइक कोड से संबंधित है, सी विकल्प से हो जाएगा। ऑपरेशन बंदर बालाकोट में जो एयर स्ट्राइक हुआ था उसका कोड रखा गया था। और अगला जो प्रश्न है आपका, central bank of the year award 2020 किसने जीता है? तो यह बैंक ऑफ घाना ने जीता है, ए ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। और अगला जो प्रश्न है, ट्रैफिक सिग्नल पर फीमेल आइकन इस्तेमाल करने वाला भारत का पहला शहर कौन बन गया है? तो यह है मुंबई, बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। मुंबई में ट्रैफिक सिग्नल पर फीमेल आइकन इस्तेमाल करने वाला जो है ये भारत का पहला शहर बन गया है मुंबई। और अगला जो प्रश्न है अब आपका और अंतिम प्रश्न है ये टॉप फिफ्टी का कि माई टाउन माई प्राइड अभियान की शुरुआत किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश ने किया है? तो यह जम्मू और कश्मीर के द्वारा किया गया है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। माई टाउन माई प्राइड अभियान की शुरुआत जम्मू और कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश जो कि हो गया है इसके द्वारा किया गया है। याद रखिएगा लद्दाख और दो सॉरी लद्दाख और जम्मू कश्मीर को दो नए केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए हैं और केंद्र और दमन दीव और दादर नागर हवेली का विलय करके एक केंद्र शासित प्रदेश किया गया है। अब जो है टोटल कितने केंद्र शासित प्रदेश हो गए हैं? तो आठ हो गए हैं और राज्य कितने हैं? अट्ठाईस राज्य हैं। तो दोस्तों ये था आपका जो है आज के करेंट अफेयर्स के टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, या फिर आप टेलीग्राम पे जाके Examlearner लिख करके सर्च भी कर सकते हैं। E X A M L E A R N E R एक साथ लिखिएगा, स्पेस का यूज मत कीजिएगा। वहाँ से आप सर्च करके ज्वाइन करके पीडीएफ आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।